हेलो एवरीवन, तो जो भी स्टूडेंट्स AACCC की काउंसलिंग का वेट कर रहे थे तो यार शेड्यूल आ चुका है और अभी ब्रोशर आ गया है। अभी मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें बॉन्ड कंडीशन की बात की थी, सर्विस बॉन्ड की बात की थी, पेनल्टी की बात की हुई थी, रूरल एरिया में जो सर्विस वगैरह करने का काफ़ी जगह प्रावधान रहता है। अभी जैसे आप AACCC की वेबसाइट पे जाएंगे तो ये जो इन्फॉर्मेशन ब्रोशर सेक्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको ब्रोशर देखो यहाँ पे दिख जाएगा। ये जब आप पीडीएफ ओपन करोगे तो ऑलमोस्ट 56 पेज की पीडीएफ है। अगर आप ये काउंसलिंग अपनी सेल्फ कर रहे हो तो यार बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको सारी चीज़ें पॉइंट टू पॉइंट क्लियर होनी चाहिए, तभी सेल्फ काउंसलिंग करने का बेनिफिट हो सकता है। अगर आपको कुछ कंफ्यूजन है तो डेफिनेटली आपकी काउंसलिंग यार गलत हो जाएगी, क्योंकि आपको सारे रूल्स नहीं आ, मालूम होंगे, उसका आइडिया नहीं होगा, तो कुछ ना कुछ मिस्टेक्स हो जाएंगी। तो इस वीडियो के थ्रू एक हम पूरी सीरीज कंटिन्यू करेंगे, उस पर और भी इस पर वीडियोज आएंगी ब्रोशर पे, जिस पे रूलिंग्स, गाइडलाइन और Security फॉरफिट होने पे बात की जाएगी। सबसे पहला जो राउंड होगा उसमें फ्री एग्जिट का ऑप्शन है। अब फ्री एग्जिट का ऑप्शन अब यहाँ पर बहुत अच्छे से समझना, अगर आपको फ्री एग्जिट लेनी है, राउंड वन में अलॉटमेंट आ जाए, आप कुछ मत करो, घर पे बैठे रहो, आपकी फ्री एग्जिट कंसीडर होगी। और if joined, मतलब दोनों कंडीशन में यस है, अगर आप ज्वाइन कर जाते हो तब भी फ्री एग्जिट है, अगर आप ज्वाइन नहीं भी करते हो, बने रहते हो घर पे, तब भी फ्री एग्जिट है, ठीक है ना। तो इस चीज को आप ध्यान रखो, उस केस में Security अमाउंट आपका फॉरफिट नहीं होता है और आप फर्दर काउंसलिंग के लिए आपकी एलिजिबिलिटी बनी रहती है। और अगर आप गवर्नमेंट गवर्नमेंट एडेड कॉलेज के लिए करोगे तो भाई दस हजार रुपए का Security अमाउंट डिपॉजिट करना है। अब जो सेकेंड राउंड है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सेकेंड राउंड में थोड़ा सा आप इसको स्क्रॉल कर लो तो आपको क्लियर समझ में आएगा। अब यहाँ पे दे रखा है if joined, है ना, अगर बच्चा कोई ज्वाइंट कर जाता है तो Security अमाउंट फॉरफिट हो जाएगा। मतलब राउंड टू में किसी भी तरह का कोई भी एग्जिट करने का ऑप्शन नहीं है। और free exit if not joined, अगर वो ज्वाइन नहीं करता है तो फ्री एग्जिट वो कर सकता है सेकेंड राउंड में भी, बट Security मनी का थोड़ा सा उसका फॉरफिट करेगा। देखो क्या लिखा हुआ है, exit with forfeit of security amount if joined, अगर ज्वाइंट कर जाएगा तो फॉरफिट हो जाएगा, क्लियर है। और candidate not joined slash not reported to the allotted seat और एलिजिबल फॉर फर्दर काउंसलिंग, अगर वो ज्वाइन नहीं करता है, रिपोर्टिंग नहीं करता है, तो आगे के राउंड के लिए उसकी एलिजिबिलिटी रहेगी। ये सेकेंड राउंड में ये कंडीशन है। पहली कंडीशन ये थी कि अगर वो ज्वाइन नहीं करता है तो फ्री एग्जिट का ऑप्शन था, अगर ज्वाइन कर जाएगा तो कोई भी फ्री एग्जिट नहीं है।
फर्दर कैंडिडेट्स हु ज्वाइंड, जो ज्वाइन कर जाता है मतलब उसने रिपोर्ट कर लिया, and exit resign from the allotted seat, जो उसको सीट मिली हुई है वो वहां से आ, निकलना चाहता है विथ फॉरफिट, मतलब पैसा उसका फॉरफिट हो जाएगा ऑफ Security मनी, जो तीन दिन जो दिया जाता है राउंड थर्ड के रजिस्ट्रेशन के लिए, अगर उस बीच में अगर वो रिजाइन दे देता है तो उसकी एलिजिबिलिटी आगे की काउंसलिंग के लिए रहती है, अदरवाइज फिर उसका एलिजिबिलिटी का ऑप्शन खत्म हो जाएगा। ये एक पॉइंट ऊपर भी दिया हुआ है एक जगह, वो भी मैं मार्क करके दिखा दूंगा, है ना, ये चीज ध्यान रखना। अगर वो इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर नहीं देगा तो फिर फॉरफिट हो जाएगा। और ये गवर्नमेंट का है फीस, ये अगर डीम्ड के लिए अप्लाई करोगे तो फिफ्टी थाउजेंड का उसका है। पॉइंट नंबर थर्ड, जो राउंड थर्ड की बात कर रहे हैं, no free exit if seat allotted, अगर सीट अलॉट हो जाती है तो किसी भी तरह का कोई भी फ्री एग्जिट नहीं है। ये राउंड थर्ड यार इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है because next round में आप यहाँ पर दिख रहा होगा थोड़ा सा, जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है उसमें कोई भी फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं अलाउ होता है, तो इसलिए आपको पहले से ही मॉपअप में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा ताकि आप अगर एक्सटेंडेड रैंक में हो तो आपको अलॉटमेंट मिल पाए। इस पॉइंट को भी आप अच्छे से देख लो और वीडियो कंप्लीट देखना, थोड़ी सी वीडियो को कंप्लीट देखना। पॉइंट नंबर थर्ड हम डिस्कस कर रहे थे, कोई भी फ्री एग्जिट नहीं होगा अगर सीट अलॉट हो जाता है। If seat allotted not joined slash resigned, है ना, तो ये यार देखो फॉरफिट वाली कंडीशन है। एक बार राउंड थर्ड में मतलब मॉपअप राउंड में अगर अलॉटमेंट आ जाएगी तो भैया पैसा आपका फॉरफिट हो ही जाना एक सौ दस percent. If candidate is allotted seat in the round third, he or she will be ineligible for further round. अगर भाई आप यहाँ से क्विट करना चाहते हो तो आप क्विट तो मान लीजिए आपने नहीं गया, है ना, एज सच कोई इस पे ऑथराइज्ड ऑप्शन नहीं है। जैसे मान लीजिए मेरे को थर्ड राउंड में अलॉटमेंट आया और हम चाह रहे हैं कि भाई हम नहीं लेंगे, तो अगर आप नहीं लोगे तो आप किसी भी स्टेट काउंसलिंग में एलिजिबिलिटी आपकी खत्म हो जाएगी। कोई भी स्टेट काउंसलिंग छोड़ो, आप आगे की स्टेट वैकेंसी राउंड में भी नहीं जा पाओगे, कोई भी किसी भी तरह की काउंसलिंग नहीं कर पाओगे अगर आप राउंड थर्ड में अगर ऐसा करते हो तो। इसमें बहुत क्लियर लिखा हुआ है, इनएलिजिबल हो जाओगे आप आगे के लिए अगर आप यहाँ पर कुछ भी रिजाइन वगैरह देने का प्लान करते हो तो। कोई भी ऑप्शन नहीं यहाँ पे। फाइनल स्टे वैकेंसी राउंड कोई भी फ्री एग्जिट नहीं होगा, जो सीट मिलेगी वो आपको ज्वाइन करनी पड़ेगी, है ना। If the candidate is allotted uh, seat in the stray vacancy round, he will be ineligible for further counseling. ये जो पॉइंट है इसकी हेडिंग जब देखोगे तब आपको क्लियर होगा। हो सकता है कि हेडिंग यहाँ से मिसिंग है तो इसलिए समझ में नहीं आ रहा हो आपको। ये अगर आप आगे के लिए कोई भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाह रहे हो रिजाइन वगैरह देकर, तो ये कंडीशनल होता है, तो आपकी एलिजिबिलिटी यहाँ पे खत्म हो जा रही है लास्ट के दो राउंड में, ध्यान रखना। और Security अमाउंट वाला आपको I think clear हो गया होगा, है ना। ये चार पॉइंट है, बड़े इंपॉर्टेंट है। इस ब्रोशर में थोड़ा सा अगर हम और नीचे आएंगे तो यहाँ पर Security के लिए थोड़ी वो दे रखा है कि क्या क्या फीस आपको जमा करनी होगी।
भाई एक हज़ार रुपये फॉर्म का हो जाएगा, जैसे दस हज़ार रुपये Security है तो आपको ग्यारह पे करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप किसी एस सी, एस टी या पी डब्ल्यू डी हो गए तो पाँच सौ रुपये का फॉर्म फीस है, तो दस हज़ार पाँच सौ जमा होगी, ठीक है। और अगर आप डीम्ड का है तो भाई पाँच हज़ार रुपये का फॉर्म होगा, ठीक है। तो वीडियो आज के यहीं तक, काफ़ी अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो अगर आपको ये लगी हो, है ना, तो वीडियो को LIKE करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और SHARE करना। कोई भी पॉइंट ब्रोशर का अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और हमारे ऐप को इंस्टॉल करें कि डबल ए ट्रिपल सी के थ्रू आपकी जो भी रैंक है उस रैंक पे कौन सा कॉलेज मिल सकता है, तो जाकर इंस्टॉल करें, चेकआउट करें। और डबल ए ट्रिपल सी एक ऐसा एक सिंगल माध्यम है यार जिसके थ्रू आपको एक गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है। तो जल्दी से जाकर हमारी टीम से कनेक्ट करो, बात करो, वो आपकी प्रोफाइलिंग के हिसाब से आपको बताएंगे कि आपको कौन सा बेस्ट कॉलेज मिल सकता है।